जिता कुकर बने रहे जिता कुकर बने रहे करने के लिए और आप पादत 시ri lol हो तो किुझों भन सियृ को अब सीजियों से v02 अगर आप जाने खीचांश , उ पहले मैं आपको बताती हूं कि अब शुबह के बज रहे पांच Armenे सिधा कुछा करने नहीं दी आवसे व्हारता है रहीूं है एकसाइड के लिए जारी हूं कि सुबा सुबा अगर बहुत सारे काम होते हैं तो हम जल्दी जल्दी एकसाइड neày कर सकते हैं और एकसाइड कम से कम से कमें तीस मिनट करना है आउंघ खुले और हम डाइरेक्ट से साइज करें तो अच्छा नहीं लगता सो मैं कर रही हूँ लंच की तयारी क्योंकि आज इनको सुरी मॉर्णिंग की सिफ्ट है तो इजे सुबह सुबह जाना है तो ये घर से छे साड़े छे बज़े करीब बिल्कुल निकल जाते हैं तो मैं लग गई हूँ नास्ता बनाने में और आज मैंने लंच में बनाया हुआ छोला और रोटी क्योंकि ये लोग पूरी बगार ज्यादा घाना पसंद नहीं करते तो मैं ज्यादा तर सादे खाना ही बनाती हूँ और बिल्कुल ही कंग तेल मसालों के साथ मैंने बनाई है बहुत ही तेस्ती यमी छोला आप देख सकते हो कितना अच्छा है और रोटी को मैं थोड़ी सी घी लगा देती हूँ ताकि ये लंबे समय तक सॉफ्ट रहे और खाने वालों को भी थोड़ा सा अच्छा लगे तो म मैं दोनों जने का डबा नहीं पैक कर सकते हैं तो ठंडा आ जागा और और इसके बाद से मैं जाओंगे एक्सरसाइज करने के लिए तो लंच वगारा सब कुछ मेरा पैक हो गया और टाइम आप देख लो अभी बज़ रहे है साड़े छे यानि की मेरा साड़े छे वर तक कंप्लीट हो चुका है छोला वगरा सब कुछ बन गया है नास्ता भी मेरा भी बन गया और यह अभी निकल रहे हैं डूटी के लिए तो अभी यह चले जाएंगे और इसकी बाद से मैं आराम से एक्सरसाइज करूंगी और तभी मतलब जब तक सभी लोग घर से नहीं चले अच्छे से नहीं कर पाते हैं सो फ्रेंट्स मैं आ गए हूँ अपनी एक्सरसाइज करने के लिए और में एक्सरसाइज करीब साड़े-8 बज़े के करीब स्टार्ट कर रहे हूं यहां कूंकि आदे गंटे में सारे कीचेन इतने मैसी हो जाते हैं सब के जाने को जाने के बा अक्सर, करते हैं कि सूबह उटने एक बाद, सबसे पहले खाली पुटना, या थंड़ा पानी पी लेते हैं, न iPhone चाई कॉफी यह ही सब लेते हैं तो आपको ये बिलकुल चाई कॉफी स्केप करके सीधह आपको गरम पानी पे आ जाना है या तो जीरा पानी पे आ या तो अजवाइन पानी पे तो इन ही चीजों को आपको चेंज करना है और दूसरी चीज ये है कि आपको अपनी डेली लाइफ में थोड़ा सा एक्सराइज इंक्लोड करना ही करना है ये दो चीजों का अगर आप ख्याल रखते हैं न तो आप सिरियसली मैं बताती हूँ आप लोगे सीधा मिलती हूँ इवनिंग टाइंग में क्योंकि 18 जुलाई हाँ ये मैं आपको बड़े 19 जुलाई को सेयर करूँ बट 18 जुलाई को मेरे बेटे का बड़े हैं सो मुझे बहुत सारी त्यारिया करनी थी बहुत सारे सौपिंग करने थे इसकी वज़ा से हम ती दी मार्ट से ही होता है तो वही मैं ग्रोसरी वगरा तो ले लिया था मैंने और मैं थोड़ा सा यह समना कप प्लेट वगरा ना मुझे खरीदना बहुत ज्यादा पशंद है तो मैंने सोचा चलो देखती हूं कि क्या ले लूँ तो यह देख सकते हूं सच में बता रहे हूं मैं इस वीडियो में शेर कर रहे हूं 12 वजे जो सैलिबृशन किया है और नेक्स साम को हमने पाटीवारी किया है वह आपके साथ नेक्स्ट वीडिईयो में मैं सेयर करूंगी जो यहां पर मैंने अपने लिए टॉप देखना स्टा rally कर दिया फीर बोल रहा हैकि चलो-चलो तो बिल बहुत ही ज्यादा बन जाएगगा और पता नी closing market में आने के वदन HAVE मन हो ही जाता है लिए कि टी शेट ले लिया वैंने वे उसके बाद से मैं आ आ गई घर और उसके बाद से मैंने बहुत साथे खाने पिने के त्यारी की तो फ्रेंड्स अभी ना रात को बजरे है इगा रहा है बाबू को बहुत ही तेज नीन दा रहा था तो हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना इससे केक कटिंग करा लिया जब पता नहीं यह सो जाएगा तो फिर हमारा सारा प्लान मतलब इतना सारा करके मतलब नहीं कट कर पाएग यहां मंबई में भी बहुत तेज बारिस हो रही है तो इसलिए हम नहीं लेकर जा पाएगा बाबू को बट हम लोग ने सोचा कि चलो यहीं पर सेलिब्रेट करेंगा बट यह सब चीजे ना फैमिली एक साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है बट क्या कर सकते हम इतने जल्दी जा भी नहीं सकते हैं तो कोई बात नहीं पिछली साल की मैं अपके लुक्सा थोड़ी बहुत दोचीन फोटोस सेयर कर देते हूं तो पिछली साल के बटे में तो बाबू के मामा भी आया था उसका कॉलेज खुल गया तो इसकी वज़ास तो उसको जाना पड़ा प मामा इसका आया था बड़ चला गया वो भी और जब मैं हम कुछ सेलिब्रेट करते हैं और कुछ हमारे जब घर के कुछ नहीं होते हैं तो उतना अच्छा नहीं लगता बड़ बहुत छोटा इसकी वज़ा से हमें सब चीजों को अरेंज करना पड़ा क्यूंकि अभी इतना ब आई हूं इसके लिए क्योंकि हम अभी चार ही जाने इसके चाचू तो अभी ड्यूटी गये क्योंकि उनकी नाइट की सिफ्ट चल रही है तो मैं दिखाते हूं आपको मैं कितना चोटू सा केक लेका तो तीन लोग के लिए बस हम बाबू और थोड़ा सा इनके लिए इनको इसको फ्रीज में रख दूंगे सुबा में खा लेंगे आप देखो कितना क्यूट है सा केक है ना तो बस हम यही प्रिपेर कर रहे थे सारी चीजों को अरेंज कर रहे थे कि हमने से केक कटिंग कर आएंगे और मैं आपको फाइनल लुक दिखाते हूं अपने डेकोरेशन का तो यहां पर हम मतलब बाबू ममी पापा तीनों हम तीनों जन बैड़ गये हैं बाबू को केक कटिंग कराने के लिए चीजो बोलती हूं वो अच्छी लगती है कि दीरे देरे ना दो साल का हो गया और ये कब दोसालका हो गए हां बढ़ा हो सच में साला इसे यह दोdleब व्यजक्त बढ़ा हो गया और आप वीडियो स्कीप मत किजेगा कि आपको क्लिप उसमें दिखाऊंगी कि मैंने ना सिफ एक बार इसको कि बेटा पापा को अपर नाम करूच इतने अच्छे से क्यूर तरीके से पैर चुके परणाम करेगा बहुत यह अच्छा लगा क्योंकि बड़े वालदीन हमने सबसे पहले से भगवान को परणाम कराया उसके बाद मैंने बोला कि बेटा पापा देखो कितना अच्छा लग रहा ना बहुत ही मुझे बहुत पसंद आया और फिर मैंने बोला बाबू मम्मा को भी परणाम करो तो इसने मुझे भी क्या मुझे बहुत ही जरूर अपडेट करेंगे तो इसके लिए आप हमारी वीडियो में प्लीज बने रहें अगर आपको यह वीडियो जरा से भी पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें अगर आप चैनल पर पहली बार आ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल करओंगे एँएं के इंड तो चरिया मिलते हुग कर एक अछी सी वीडियो के साथ और भी अच्छे-च्मचिदार वीडियो आते और यह अभी अभी बढडेव का पूरा वीडियो कंप्लीट होगा मिलती हूग कल आप लोंगे साथ अच्छे सी वीडियो में है तबकर की टा बैताब बाईब है